देखिए, संडे का दिन साल का पहला दिन, जी हाँ, और आप सोच रहे हैं कि छुट्टी वाले दिन कुछ नया तो करना ही चाहिए, तो क्या देखा जाए? तो वेल, पिचर्स का दूसरा सीजन आ चुका है और इसका रिव्यू हम ले आए हैं आपके लिए।
हम जिस दौर में जी रहे हैं वो है स्टार्टअप्स का दौर। इसी वजह से T V F Pitchers season two बन जाता है हमारे लिए बहुत ही रेलेवेंट। चाहे आप इंडिया के यूथ हैं या आप किसी जॉब में काम कर रहे हैं, सबका सवाल सेम ही है, जॉब करें या स्टार्टअप। और इसी सवाल पे स्ट्रगल करता है, इसी सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करता है पिचर्स। पिचर्स के सीज़न वन में आपको पता चलता है कि भाई एक ग्रुप ऑफ बैचलर्स हैं, उन लोगों ने सोचा कि जॉब छोड़ देते हैं और फिर स्टार्टअप बनाते हैं, और स्टार्टअप को मिल जाती है फंडिंग और ऑडियंस को लगता है कि स्ट्रगल ख़त्म, बट एक्चुअली ये स्ट्रगल की शुरुआत है, because season two is all about the struggle of a startup. T V F Pitchers season two की खास बात ये है कि इसमें कैरेक्टर्स बहुत ही निखर के आए हैं। जो पुराने कैरेक्टर्स थे उनमें से कई मेंटेन्ड हैं और उन लोगों की जर्नीज और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो गई हैं। बहुत ही इमोशनल सीज़न है। हर कोई वो इंसान जो एंटरप्रेन्योरियल स्पिरिट रखता है उन लोगों के लिए ये एक बड़ा ही इमोशनल सीज़न है, because आपके लिए बहुत कुछ रेलेवेंट होगा, बहुत कुछ रिलेटेबल होगा। T V F Pitchers season two में कुछ खास कैमियोज भी आए हैं, कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग फेसेस जो आपको दिखाई पड़ेंगे। One is Ranveer Allahbadia, second Ankur Warikoo and third Ashneer Grover, जो कि हैं भारत पे के फाउंडर, जो कि आपको स्टार्टअप शो शार्क टैंक में भी दिखाई पड़ते हैं। एक सवाल जिसके बारे में आप सोचते रह जाओगे वो ये है कि जीतू आखिर कहाँ गया। सो, इस सीज़न में जीतू नहीं है, but the good part is कि इस जीतू की एब्सेंस को स्टोरी ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग वे में यूज़ किया है, उसे एक एडवांटेज बना दिया है फॉर the plot, और एक्चुअली उसकी कमी महसूस नहीं होती। सो, ये सीज़न जो है वो बड़ा ही डेंस, कॉम्प्लेक्स और इंटरेस्टिंग रहा है for viewers. Everything has gone to the next level. Plot और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग uh, बना दी गई है, ग्रैंड स्केल पे ले गए हैं चीज़ों को, बट रोमांस uh, की थोड़ी सी कमी रह गई इन this show. And आप सोचते हो कि क्या नवीन का जो लव इंटरेस्ट है श्रेया, वो एपिसोड में कब आएगी, वो कहाँ दिखाई पड़ेगी, और एक्चुअली वो उतना दिखाई नहीं पड़ती है। तो आप सोचते हो कि क्या अगले सीज़न में रोमांस वापस आने वाला है या फिर पिक्चर्स में अब रोमांस ख़त्म हो चुका है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।
देखिए, एक तो साल का पहला दिन, ऊपर से संडे का दिन यानी छुट्टी का दिन। आज के दिन ना अनवाइंड कीजिएगा, रिलैक्स कीजिएगा, दौड़ में मत रहिएगा। मतलब कि जो नया साल है, जो नई वाइब्स है, उसको एंजॉय तो कीजिए। एंड उसका बेस्ट तरीका होता है फैमिली टाइम निकालना। तो चलिए आज बिट्टू की मम्मी के साथ भी खेलेंगे कुछ ऐसे खेल जिनको खेल कर नए साल का आनंद आ जाएगा।
अरे अन्नू की मम्मी, ये दो हज़ार तेईस आ गया है और बहुत मज़ा आ रहा है। बहुत सारा धमाकेदार प्यार, पैसा और गुड हेल्थ मेरी, आपकी, हम सबकी। अन्नू कहाँ गए जाने? विमला, अरे चाय बाद में पीना, आजा खेलने। सारी मस्तियाँ देखना ना भूले एस बी एस ओरिजिनल पर। मैं सुनीता रजवार के साथ। अरे कहाँ हैं सब लोग? अरे हाय, मैंने बिट्टू को भी बुलाया था, अभी हमारा मैच होने वाला है। मुझे लगता है इस बार तो मैं जीत ही जाऊंगी। अरे आप तो यहाँ सब बिछा के बैठे हो, वाह वाह क्या बात है।
मम्मी आइए आइए, कैसे हैं आप?
मैं बढ़िया हूँ, आप कैसी है?
झोला
ये झोला देखिए, दो हज़ार बाईस की खुशियाँ हैं इसमें,
वंडरफुल, संभाल के रखिएगा।
संभाल के रख देते हैं भैया।
साल का पहला दिन है और हम इसको मना रहे हैं। संडे है, खेलना ही चाहिए, मज़ा ही करना चाहिए।
संडे है, मजे और क्या, पास पड़ोसियों के साथ सबके साथ मिलकर।
तो पहले पहला वाला किसको मिलेगा? मतलब आप तो हमेशा फर्स्ट रहना चाहती है ना, तो
अब मैं सच बात बताऊं, देखो फर्स्ट तारीख है और हाँ फर्स्ट रहना चाहती हूँ, जिससे बस मज़ा आ जाता है फर्स्ट रहकर।
ये जिंदगी यादों की गुल्लक सी।
ये हम तीन औरतें हैं, ये अकेले आदमी है, इनको बोलते हैं, ये शुरू करेंगे।
वैसे भी साल दो हज़ार बाईस महिलाओं का साल था, तेईस भी वही उन्हीं का होगा।
महिलाओं का साल था, हमारा ही होगा, मौका दिया है हमने बस बस।
ये देखिए मार दिया इन्होंने चक्का इतनी देर में। अच्छा, तो अपने आने वाले प्रोजेक्ट्स के बारे में बता दीजिए।
हाँ ये मैं कर सकती हूँ। क्या है ना कि अपनी बुराई भी कर लो, अपनी खिंचाई भी कर लो, तो उतना बुरा नहीं लगता है। आने वाले मेरे कुछ प्रोजेक्ट हैं, मेरे आ, मेरी दो वेब सीरीज़ हैं जो रिलीज़ होने वाली हैं, और मेरी दो तीन फिल्में भी हैं जो रिलीज़ होने वाली हैं। और अगर दो हज़ार बाईस की तरह दो हज़ार तेईस की भी मुझ पर कृपा रहे ना, तो आने वाली आने वाले महीनों में मैं दो फिल्में कर रही हूँ और एक बहुत अच्छी वेब सीरीज़ भी कर रही हूँ, उसमें बड़ा डिफरेंट रोल है मेरा।
पंचायत की क्रांति देवी और बिट्टू की मम्मी अलग हैं बट सेम भी हैं। आपकी फेवरेट कौन सी है?
बिट्टू की मम्मी मुंह फट है और थोड़ी सी बेवकूफ़ भी है, उसको पता ही नहीं होता है वो क्या बोल रही है और उसके मन में कुछ है नहीं किसी के लिए। लेकिन क्रांति देवी थोड़ी सी चतुर है और वो जो है
हाँ, चतुरी है, क्वीन के पीछे पड़ गई है।
अब वो थोड़ा चतुर है और वो थोड़ा जो है ना झगड़ालू भी है। गया। बिट्टू की मम्मी बोलेगी तुम्हें पता है दोबारा गया,
बिट्टू की मम्मी
उठा नहीं लिया है।
ये भी गया।
ये भी गया देखो। तो बिट्टू की मम्मी बोलेगी अरे तुमको पता है वो जो पाँच नंबर वाली रहती है ना, उसके पति कल बड़ी देर में आए रात में, लड़खड़ा भी रहते, हमने अपनी खिड़की से झांक कर देखा और मुझे लगा मैं किसी को बताऊं या नहीं बताऊं, पर क्या है हम तो पड़ोसी लोग हैं ना, अब हम अपने पड़ोसियों का ध्यान नहीं रखेगा तो कौन रखेगा।
इंडस्ट्री में आपको हमने कई किरदारों में देखा, कई रोल्स में देखा, आ, पर बिट्टू की मम्मी यहाँ पे बैठ गई।
बहुत छोटे छोटे रोल से मैंने काम करना शुरू किया और मैं थोड़ा सहमी भी हुई थी क्योंकि यहाँ पर जब मैं आई, मैं तो एक बहुत छोटे से शहर से हूँ, हल्द्वानी से, तो यहाँ पर आके जब मैंने लोगों को देखा और उनके कॉन्फिडेंस को देखा, जिस तरह से सुंदर सुंदर लड़कियाँ आके ऑडिशन के टाइम पे उसी समय पर्स से निकाल के अपना टचअप करती थी और ऐसे जाती थी, और उनका स्टाइल जो होता था वो हम छोटे शहर के लोगों में नहीं होता है। हम मुझे ऐसा लगता था अपने जो पड़ोस में मैं सबसे स्मार्ट लड़की थी, वाह वाह क्या बात है, ऐसा था कि टीवी करते करते हमको कोई टीवी अवार्ड फंक्शंस में या किसी इवेंट में कभी इनवाइट ही नहीं मिलता था, कभी नहीं मिलता था।
हाँ,
तो लेकिन मुझे ऐसा लगता है एज एन एक्टर, एक इंसान के तौर पे ये तो मेरा काम है <laughs> तो ये हमारा काम है, तो अपना काम मुझे लगता है अगर हम ईमानदारी से करते जाएं और कौन सा काम हमें कहाँ ले जाएगा, कौन से काम से क्या दिशा मिल जाएगी, ये हमको पता नहीं होता है।
किसी भी तरह से खेल लो, कोई नहीं देख रहा। <laughs>
तो बहुत ज़्यादा जजमेंटल होकर या फिर बहुत ज़्यादा प्लान करके नहीं करना चाहिए।
इज्जत, दौलत और शोहरत, ये तीन चीज़ ऐसी होती है कि वो कोई सीमा नहीं होती, वो कभी भी मिल सकती है।
हम्म
सिर्फ इतना सवाल है कि गुल्लक मिलने के बाद क्या घर में आपने गुल्लक लाया?
गुल्लक के बाद जो मेरी ज़िंदगी चेंज हुई है ना, वो घर के गुल्लक से काम नहीं चल रहा है। <laughs> खुशियों की एक पोटली है जिसमें अगर हम स्थायी रूप से देखें तो वो शायद सिर्फ सिक्के डालने वाले एक उसको, जब हम छोटे शहर में होते थे तो पाउडर का डब्बा खाली होता था तो उसमें भी डाल के करते थे, है ना, या किसी कागज़ के बड़े अच्छे सा कोई डब्बा होता था उसमें हम कर देते थे।
उसमें भी डाल देते।
ओके, कहते हैं ना कि खुशी की गुल्लक तो होती है, लेकिन अगर हम पूछें कि बिट्टू की मम्मी के पोटली में क्या क्या होता है?
आ, मेरी पोटली में एक्चुअली क्या क्या होता है, वो बाल वाल उड़ते हैं ना, तो इसके लिए एक क्लच तो होता है। और देखो भाई, मैं ना मैंने एक मैं ग्रीन ड्रीम फाउंडेशन करके एक एसोसिएशन उनके संग काम करती हूँ, तो हम लोग प्लास्टिक, पेपर, इन सारी चीज़ों की बर्बादी नहीं करते। तो मैं ना अपना फ्लास्क अपने नाम का हमेशा साथ रखती हूँ। इसमें मेरा गुड़ भी है अंदर, तो मुझे अगर कॉफ़ी पीनी है तो मैं उनसे सिर्फ कॉफ़ी लेके इसी में ऐसे ऐसे शेक करके मेरी कॉफ़ी हो जाती है।
सब में पता रहे कि सुनीता जी का है
हाँ, और क्या है ना। और मेरा फ़ोन है इसमें, और कोई भी शो ऑफ नहीं है, बिल्कुल नहीं।
और इसमें कोई शो ऑफ नहीं है, ये तो बस फिर क्या है, ये तो आम बात है।
और क्या, और मेरा ये पर्स है जिसमें मेरे दो तीन क्रेडिट कार्ड्स और सारे बैंक के कार्ड्स हैं, और मेरे घर की चाबी है। मैं थोड़ा ना मैचिंग करके चलती हूँ। I have a lot.
Bittu की मम्मी और क्रांति जी के साथ तो आज हमको बहुत मज़ा आया, बट हम उम्मीद कर रहे हैं कि दो हज़ार तेईस में हमने आज साल की शुरुआत भी आपसे की और साल भर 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 के आपकी फिल्में, ओ टी टी पे शोज़ हमको देखने मिले।
Thank you.
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।
हाँ हाँ, पता है पता है, बीती रात देर रात तक आप सब लोगों ने पार्टी की और आज दिन का उजाला देखना मिस कर गए। लेकिन यकीन मानिए, जब आप साल का पहला सूर्योदय देखते हैं ना, उसके दर्शन करते हैं, तो वो दृश्य अद्भुत होता है, उससे मिलने वाली ऊर्जा अमेजिंग होती है। तो देखिए किस तरह साल का पहला सूर्योदय और वो एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कर रहे हैं हमारे पसंदीदा कलाकार।
हेलो, मैं हूँ चाहत पांडे एंड आप सबको सबसे पहले तो हैप्पी न्यू ईयर। सो आज साल का पहला दिन है और पहले दिन की शुरुआत बहुत खूबसूरत सी होनी चाहिए, बहुत मज़ेदार होनी चाहिए। और हम आए हैं ये सी लिंक के व्यू पॉइंट। आज हम लोग यहाँ से सूर्योदय देखेंगे। हाँ जी, साल का पहला दिन का सूर्योदय जो कि बहुत इम्पोर्टेंट होता है, बहुत ख़ास होता है, क्योंकि आज से फिर हमारे पूरे साल की शुरुआत हो जाएगी।
Oh my God, look at the view. जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे वो घड़ी आ चुकी है। हमारे सूरज देवता आ चुके हैं। देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है। सो फाइनली हमने सूर्योदय देख लिया। एंड uh, साल का पहला दिन की शुरुआत हम uh, सूर्य देवता को जल चढ़ा के करेंगे, सूर्य को अर्घ दे के करेंगे, उनकी पूजा करेंगे। और uh, सूर्य देवता को जल चढ़ाना बहुत अच्छा माना जाता है। एंड हम सूर्य देवता से आज बहुत सारा आशीर्वाद लेंगे। सूर्य देवता को अर्घ दे दिया है हमने एंड आरती भी कर ली है। आज बहुत सुकून मिला। आ, साल की शुरुआत इतनी अच्छी, इतनी खूबसूरत होगी ये मैंने नहीं सोचा था। मैं चाहती हूँ जैसे सूर्योदय जब होता है तो लोगों आ, को you know प्रकाश देता है, इतनी पॉजिटिविटी रहती है, तो मैं चाहती हूँ मेरा आने वाला साल भी ऐसे ही सूर्य के सूरज की तरह चमकता रहे, प्रकाशवान रहे एंड uh, सुख समृद्धि से भरा रहे। सो yes yes, और आप लोगों को भी नए साल की ढेर सारी बधाइयाँ, ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका भी आने वाला साल, ये साल बहुत अच्छा जाए। uh, आप लोग जो भी चाहते हैं, जो भी आप सबकी विशेज़ हैं, वो सबकी सारी विशेज़ पूरी हो जाएं।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।
देखिए, छोटी छोटी बातें होती हैं जो हर एक्सपीरियंस को खास बनाती हैं। इंसान को भी यही छोटी छोटी बातें ही हैं जो इंटरेस्टिंग बनाती हैं। तो चलिए, जब नए साल की कर रहे हैं शुरुआत, तो ऐसा करते हैं कि हमारी जो पाखी है उनको भी बेहतर समझने की कोशिश करते हैं उनकी छोटी छोटी बातों के साथ।
Hi, this is Muskan Bamne और आज का हमारा सेशन है स्लैम बुक को लेकर और आप जानने वाले हैं मेरे बारे में हर वो छोटी चीज़ जो बाकी सब नहीं जानते।
सब मुझे अलग अलग नाम से बुलाते हैं। मम्मी मुझे मलाइका कहती है, बुआ मुझे मुस्सू कहती है, मेरी बहन मुझे एम कहती है। आ, मेरी बर्थ डेट है टेंथ सितंबर नाइन्टी नाइन। मैंने स्कूलिंग तो बहुत सारी जगहों से की है, मतलब आधा एमपी में किया है, आधा यहाँ किया है। तो यहाँ पे था यहाँ पे था रितुम्बरा कॉलेजिंग वहाँ से की है और राजरानी मल्होत्रा विद्यालय से स्कूलिंग की। एजुकेशन मैंने अभी बीकॉम कंप्लीट किया है, तो ग्रेजुएशन कंप्लीटेड है। First break as in acting में फर्स्ट ब्रेक था मेरा, सबसे पहला जो मेरा शॉट था वो था परवरिश में। फर्स्ट सैलरी मेरी मे बी फोर फोर थाउजेंड कुछ होगा। Favourite subject I used to enjoy G K थोड़ा बहुत। मुझे खाने में नॉन वेज ज़्यादा पसंद है, चिकन। <laughs> I don't like घूमना ज़्यादा, तो जब भी मुझे मुंबई से यहाँ से कहीं जाना होता है तो मैं सिर्फ घर जाती हूँ, M P. Pass time on set हम लोग वीडियोस देखते हैं और रूम थोड़ा चिलिंग वाला है, टीवी वगैरह है रूम में, तो उस पर नेटफ्लिक्स चलता रहता है। अगर एक्टर नहीं होती तो समथिंग इनटू डांस, मुझे डांस बहुत पसंद है, तो समथिंग इन डांस का फील्ड। मेरी बेस्ट फ्रेंड है प्रियंका ठाकुर, जो कि यहाँ पे मेरे स्कूल में थी। उनका नेचर, मतलब how they treat others, कितना रिस्पेक्ट से वो बात करते हैं लोगों से। हाँ, कभी कभी ऐसे फंबल हो जाता है ना, तो फिर पीछे से सब बोलने लगते हैं कुछ कुछ कुछ, तब होता है थोड़ा सा। हैप्पी मोमेंट ऐसे काम से रिलेटेड बताऊं तो जब सीन अच्छा होता है और सबसे थोड़ी तारीफ़ मिलती है तो वो मेरे लिए बहुत हैप्पी मोमेंट होता है। सेट पे मैं क्या कैरी करती हूँ, मेरा थोड़ा मेकअप और फ़ोन चार्जर वगैरह, और साथ में मेरे चाचू हमेशा मेरे साथ होते हैं। फ़नी इंसिडेंट यही होता है हमारे सेट पे, तोशु भाई थोड़ा बहुत हंसी मजाक मस्ती करते रहते हैं, कुछ कुछ बोलते रहते हैं, तो वही याद हो जाता है। जैसे अभी <laughs> कल मैं खड़ी हुई थी, अभी थोड़ा वेट गेन कर लिया है, तो पीछे पापा बोलते हैं कि इसके गाल ना मुझे पीछे से भी दिख रहा है, <laughs> तो इतने बाहर आ गए। तो ऐसे सब ये छोटी छोटी मस्तियाँ ना सेट पे चलती रहती है। मज़ा आया, काफ़ी कुछ चीज़ें वापस रिकॉल की दिमाग में जो कि हम जनरली नहीं करते हैं, तो उसके लिए thank you so much.
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।
देखिए, नई शुरुआत जब भी होती है ना तो एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ होनी चाहिए। अब परेशानियां तो भैया पीछा छोड़ने वाली है नहीं, ये बात तो पक्की है, तो उनको कीजिए दरकिनार और डिस्पाइट ऑल the problems आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि जब आप मुस्कुराएंगे तो हम खुश हो जाएंगे।
दो हज़ार बाईस बहुत कुछ सिखाया हमें,
बाईस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा मेरे लिए, हमारी पूरी फैमिली के लिए, सबके लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा। बहुत सारी चीज़ें हुई हैं दो हज़ार बाईस में।
कुछ गलतियाँ हैं जो मुझसे हुई है और उससे मैंने काफ़ी कुछ सीखा है और हर साल मैं अपनी गलतियों से सीखती हूँ। इस साल भी मैंने सीखा है। अभी ट्राई करूँगी कि वही चीज़ को मैं सुधार के एक नए साल में अच्छे तरीके से you know कर पाऊँ।
दो हज़ार बाईस बहुत कुछ सिखाया हमें। आ, वैसे तो हर साल ही कुछ ना कुछ सीखते हैं, मगर पिछले दो सालों ने कुछ ज़्यादा ही सीखें दे दी। आ, बहुत कुछ हुआ, लेकिन अच्छी चीज़ें भी हुई और टचवुड अपना शो अच्छा चल रहा है। और हाँ, अभी आगे के लिए आगे के लिए सोच सकते हैं हम कि आगे क्या करना है, आगे के लिए होपफुल हो सकते हैं। गम भी मिले, मगर कहते हैं कि खुशियाँ बांटनी चाहिए तो बढ़ती हैं, तो खुशियाँ भी हैं। मैं I got to live fatherhood और अपने फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने को मिला, उसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ ऊपर वाले का। और अच्छी यादें, कुछ अच्छा काम किया। सबसे बड़ी याद तो स्ट्रॉन्ग याद एक ही है, आ, लेकिन उसके अलावा सोचना चाह रहा हूँ मैं <laughs> क्या है। आ, हाँ, my daughter started talking, उसने बात करना शुरू किया, उसने चलना शुरू किया और आ, आ, अब वो मेरा इंतज़ार करती है वापस घर आने का। और टचवुड मम्मी अभी यहाँ आए हुए हैं तो उनके साथ वक्त बिताने का मौका मिल रहा है। और और राजन सर के साथ काम करके बहुत मज़ा आ रहा है। डी के पी प्रोडक्शन ने हर एक जो यहाँ के क्रू के लोग हैं, प्रोडक्शन हाउस के लोग हैं। नहीं, मैं हमेशा से यही सोचता था कि बच्चे बता नहीं पाते हैं ना कि जब वो पेन में होते हैं, जब उन्हें दर्द हो रही होती है या चोट लगती है, तो तो मैं चाहता था बस वो बोलना शुरू कर दे। तो अब उसने बोलना शुरू कर दिया है। तो जब भी कुछ होता है तो मैं I think बात करके आप काफ़ी सारी चीज़ें ठीक कर सकते हो, समझ सकते हो। तो वो बहुत एक अमेजिंग एक्सपीरियंस है मेरे लिए जब वो मुझे बोलती है ये नहीं ये चाहिए, ये नहीं खाना है ये खाना है, तो that's amazing. वो मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल फील करता हूँ जब वो एक्सप्रेस करती है कि उसे क्या चाहिए। बिल्कुल तैयार रहना चाहिए। मुझे लगता है कि इस दुनिया में जो भी कुछ होता है वो ऊपर वाले की मर्जी से होता है और वो कुछ गलत कर नहीं सकता। हमसे बेटर प्लानर वो है। अभी उसने कुछ किया है तो वो सही किया होगा, ये मान के हमें आगे बढ़ना है। uh, मैं हमेशा यही uh, समझाता हूँ अपने आप को और यही अप्रोच रखने की कोशिश करता हूँ uh, कि मेरी प्लानिंग कुछ नहीं है, मैं सिर्फ मांग सकता हूँ, I can wish for things, और प्लानिंग ऊपर वाला करता है। तो उसकी प्लानिंग में बिलीव करो, जो भी होगा अच्छा ही होगा। जी बिल्कुल, मैं एस बी एस के सारे दर्शकों को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। आपका नया आने वाला साल और आगे भी सारे साल बहुत अच्छे जाएं, गुड हेल्थ, प्रॉस्पेरिटी और बहुत सारी खुशियां मिले आपको।
बाईस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा मेरे लिए, हमारी पूरी फैमिली के लिए, सबके लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा। बहुत सारी चीज़ें हुई हैं दो हज़ार बाईस में। दो हज़ार बाईस में हमारा ख़ुद का गाना आया, एंड then फिर उसके बाद सबा की शादी हुई, एंड then उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हैं। अम्मी के लिए मैंने घर परचेज़ किया, तो यस अजूनी मिला मुझे, तो बहुत सारी चीज़ें हुई। और गम का आ, मैं किस तरीके से, गम का तो ऐसा अलहम अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ नहीं। दो हज़ार इक्कीस में था जब पापा की तबीयत ख़राब हुई थी, बट दो हज़ार बाईस में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ नहीं गया है। दो हज़ार बाईस बहुत अच्छा गया है हर मायने में। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इस साल सबा की शादी हुई, एक बहुत बड़ा फ़र्ज़ जो एक होता है भाई के लिए, जैसे कि आप सबको पता है कि पापा की तबीयत थोड़ी सी नासाज रहती है, वो ठीक नहीं रहते हैं, तो उनके बाद सबसे बड़ी जिम्मेदारी थी मेरे ऊपर, दीपिका के ऊपर, कि हम अपनी प्यारी जो सबा है उसकी शादी अच्छे से कर सकें उसको। हाय गाइस, मैं हूं शोएब इब्राहिम और मेरी तरफ से एस बी एस के सभी दर्शकों को, तमाम दर्शकों को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy new year.
Hi guys, मैं हूँ आयुषी खुराना, अजूनी का किरदार निभा रही हूँ। और पहली बात तो आप सभी को मे, मेरी तरफ से नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Wish you all a very happy new year. अपना नया साल अच्छे से बिताए, खुश रहिए।
अजूनी को मैंने पाया है, इस कैरेक्टर को मैंने पाया है। I am very grateful for Ajooni. और बहुत सारी you know मुझे ऐसे कुछ गलतियां हैं जो मुझसे हुई है और उससे मैंने काफ़ी कुछ सीखा है और हर साल मैं अपनी गलतियों से सीखती हूँ। इस साल भी मैंने सीखा है। अभी ट्राई करूँगी कि वही चीज़ को मैं सुधार के एक नए साल में अच्छे तरीके से you know कर पाऊँ। बहुत सारी ख्वाहिशें हैं मेरी जो मुझे पूरी करनी है, पर ज़रूरी नहीं है वो दो हज़ार तेईस में ही पूरी हो। आने वाले कई you know कुछ साल लगेंगे उन ख्वाहिशों को पूरे करने के लिए। बहुत सारे ड्रीम्स हैं मेरे जो मैं मुंबई लेके आई थी, तो धीरे धीरे पूरे होंगे। बट कोशिश दो हज़ार बीस से ही मैंने शुरू कर दी थी, तो ये तेईस दो हज़ार तेईस भी उसका एक हिस्सा बनेगा। और अजूनी के साथ साथ मुझे कोई एक नया प्रोजेक्ट भी करना है। It can be anything, music video, advertisement, कुछ भी, कोई भी नया प्रोजेक्ट। आप लोगों ने इतना प्यार दिया है, अजूनी के पहले दूसरे मंथ में ही मुझे इतना ज़्यादा प्यार मिल गया था, मैंने सोचा नहीं था कि मुझे मिलेगा। अभी भी आप लोगों का प्यार वैसे ही बरकरार है। मैं बस यही आशा करूँगी कि आने वाले साल में आप सब लोग बहुत खुश, बहुत खुशी से निकालें, अपनी हेल्थ का ध्यान रखें और बस ऐसे ही हमें प्यार करते रहिए।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।